हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। डेली न्यूज़ में आज क्या लेके आए हैं, डिक्लाइनिंग वैक्सीन एफिकेसी। ठीक है जी, वैक्सीन की एफिशिएंसी कम हो रही है। कुछ टाइम पहले मैंने करवाया था कि हमारा जो डेल्टा वेव है, ठीक है जी, डेल्टा वेरिएंट है, वो काफ़ी ज़्यादा घातक हो गया और एट टाइम्स बढ़ रहा है। अब नई न्यूज़ ये है कि वैक्सीन की एफिशिएंसी कम होती जा रही है। इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे कि हो क्या रहा है बेसिकली। ठीक है, अब देखिए Third Dose ऑफ वैक्सीनेशन के लिए भी बोल रहे हैं। ठीक है, पहले तो कहा था कि यार फर्स्ट डोज सेकंड डोज लगाओ और फिर आपका सिस्टम बिल्कुल सही रहेगा, लेकिन अब Third Dose के लिए भी बोल रहे हैं। इनफैक्ट जो बिडेन साहब ने भी इस बात पे कहा है। ठीक है, तो अब Third Dose ऑफ वैक्सीन के लिए कर रहे हैं तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि फर्स्ट और सेकंड डोज क्या कम एफिशिएंट हो गई है, कि वैक्सीन लगाना एक्चुअल में कारगर है भी कि नहीं, तो उसके बारे में देखते हैं। देखिए है क्या, रीसेंट डाटा ने क्या सजेस्ट किया है कि इफेक्टिवनेस ऑफ Covid-19 vaccine जो है वो डिक्लाइन हो रही है। ठीक है, अब ये देखिए रीसेंट डाटा है निकाला हुआ है इसका। अब ये इसराइल के डाटा दिया है, यूएसए का है, यूके का है। ठीक है, और इनकी मेन वैक्सीन इनकी एम एन आर एन ए है, एम एन आर एन ए इनकी एस्ट्राजेनेका है जो कि हमें दी नहीं गई थी। ठीक है, अब ये fully vaccinated population as on इकतीस अगस्त 2021, इसमें देखिए साठ परसेंट है, इसकी फिफ्टी थ्री है, सिक्सटी फोर है। तो इसमें सिम्टम डिजीज़ जो देखे गए थे पहले इनिशियल में नाइन्टी फाइव परसेंट थे, फिर फोर्टी परसेंट, फिर पहले नाइन्टी थे, फिर फोर्टी, तो मतलब रिड्यूस तो हुआ है, लेकिन हॉस्पिटल हॉस्पिटलाइजेशन पे जो है वो ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखने को मिला है। देखो ज़्यादा फ़र्क इसमें थोड़ा सा है, लेकिन ज़्यादा फ़र्क दिख-, दिखने को नहीं मिला है। अब आप बोलेंगे हॉस्पिटलाइजेशन क्या होती है सर? देखिए दोस्तों, Covid-19 घातक बीमारी इसलिए है वो क्योंकि उससे जान जाती है। आप बोलेंगे हाँ जी सर हमें पता है, लेकिन देखिए हॉस्पिटलाइजेशन जब होती है तो उसका मतलब है सीवियरिटी ऑफ डिजीज़ पेशेंट की काफ़ी बढ़ गई हुई है। ठीक है, मोस्टली ये देखा गया है कि Covid-19 को घर पे मतलब होम पे ही ठीक किया जा सकता है अगर उसको प्रॉपरली देख रेख की जाए, लेकिन अगर वो उसकी सीवियरिटी बढ़ जाती है, ठीक है, हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ जाती है, तब प्रॉब्लम आती है। ठीक है, वैक्सीन का मेन काम क्या होता है, आपका हॉस्पिटलाइजेशन को कम करना। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक और टेबल जो है इसमें how effective are the Covid-19 vaccine, तो ये एक इंटरिम जो निका-, डाटा निकाल के आए थे, तो उसमें देखिए बी एन आपका जो फाइजर और बायोनिक है ये नाइन्टी फाइव परसेंट है, फिर मॉडर्ना नाइन्टी फोर है, स्पुतनिक आपकी नाइन्टी टू है, एटी नाइन है, फिर आपकी चैडनिक जो है वो सेवेंटी है, इस तरीके से सिक्सटी फिफ्टी परसेंट। ठीक है जी, तो ये, ये आपकी वैक्सीन्स की एफिशिएंसी है। ठीक है, अब देखिए क्या ये कॉज ऑफ अलार्म है? देखिए कॉज ऑफ अलार्म तो इतना नहीं है। क्यों? देखिए अब इसमें क्या है कि डाटा में ये शो किया कि reduce the risk of COVID nineteen hospitalisation, ठीक है, जिस चीज़ की मैं बात कर रहा था कि अब देखिए जो यूजुअली क्या है कि आप बीमार पड़ गए, ठीक है, कोविड ही हो गया सपोज, आपको आपको सिम्टम्स आ गए, आपको सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, बुखार है, आपने घर पे अपने आप को ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया, डॉक्टर से बात करी, ठीक है, आपको चार पांच दवाइयाँ और आपके सप्लीमेंट्स वगैरह डॉक्टर ने सारी करी, ठीक है, और आपका पाँच से छः दिन में इम्प्रूवमेंट स्टार्ट हो गई, ठीक है, ये आपका नॉर्मल प्रोसेस है, ठीक है। अब क्या है कि आपने कोविड की जो है वैक्सीन ली है, सपोज़ आपने कोविडशील्ड ली है, ठीक है, या फिर कोवैक्सीन ली है, आपने फर्स्ट डोज ले ली है, सेकेंड डोज ले ली है, तो उसकी वजह से क्या है आपके अंदर एंटीबॉडीज़ आ गए हुए हैं, ठीक है। तब एंटीबॉडीज़ का फ़ायदा क्या होगा कि आपको, अब देखिए वैक्सीन लगाने से आपकी जो इम्यूनाइजेशन है वो थोड़ी बढ़ जाएगी, ठीक है, कोविड से बचेंगे नहीं, बस कोविड होगा तो आपकी हॉस्पिटलाइजेशन जो है वो रिड्यूस हो जाएगी, which is more important. India में जब सेकेंड वेव आई थी तो हॉस्पिटलाइजेशन के केसेस बढ़ गए थे, ठीक है, आपने देखा होगा कि वेंटिलेटर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई थी, ठीक है, ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा पड़ गई थी। लेकिन अभी जैसे वैक्सीन कर रही है तो उससे क्या है कि कोविड ज़रूर होगा लेकिन आपको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो is this a cause for an alarm? Not exactly, क्योंकि आपने वैक्सीन लगाई है तो आपकी हॉस्पिटलाइजेशन कम होगी। अब ये तो था आपके हॉस्पिटलाइजेशन का। अब देखिए इसमें टेल्स ऑफ टू वैक्सीन हमारे पास कौन कौन सी है, कोविडशील्ड और कोवैक्सीन है। तो ये पैन इंडिया लेवल पे एक्सरसाइज हुई थी, तो उसमें देखा गया था कि ओवरऑल एंटीबॉडीज़ जो है towards the spike protein were higher in Covid Covishield than Covaxin, ठीक है जी। लेकिन इट रियली डजेंट मैटर। देखिए ह्यूमन बॉडी जो है उसका अपना एक खुद सिस्टम होता है इम्यूनिटी का, ठीक है, किस तरीके से होता है। देखिए अब डिफरेंस इन इफेक्टिवनेस देखते हैं, आपकी दो वैक्सीन्स हैं, इतनी वैक्सीन्स हैं तो इसमें डिफरेंस क्यों है। देखिए ह्यूमन बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो डिफरेंट होता है, ठीक है। जैसे मेरा नाम अभय है, किसी का नाम राहुल है, हम दोनों की अलग अलग बॉडी है, ठीक है, हमारे अलग अलग ब्लड टाइप्स भी हो सकते हैं, ठीक है, अलग अलग खाना पीना भी हो सकता है, अलग अलग जीन्स भी होंगे, ऑब्वियसली डिफरेंट है। तो बॉडी का इम्यून डिफेंस सिस्टम बिल्कुल डिफरेंट रहता है, ठीक है जी। आपके जो लिम्फ नोड्स हो गए, एडनॉइड्स हो गए, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, ठीक है जी, स्किन हो गई, वाइट ब्लड सेल हो गए, थाइमस, स्प्लीन, स्टमक, इंटेस्टाइन, ये सब अलग से बिहेव करते हैं। तो किसी को कोविड होता है तो किसी की सीवियरिटी बढ़ जाती है, ठीक है जी, किसी के सिम्टम्स बहुत ख़तरनाक होते हैं, किसी के कम होते हैं, और कईयों को तो देखे गए सिम्टम्स ही नहीं आते। तो इम्यून सिस्टम जो है वो कॉम्प्लेक्स माना जाता है। लेकिन जब अगर आपने वैक्सीन ले ली हुई है तो उस इम्यून सिस्टम में हमने थोड़ी सी क्या है ऑल्ट्रेशन कर दी है और आपकी जो एफिशिएंसी है इम्यूनिटी की वो थोड़ी बढ़ गई है, ठीक है। तो ये देखिए आपके सेल लेवल, सेलुलर लेवल पे कितना ज़्यादा चेंजेस आता है आपका। तो अब क्या है कि जो हाई पॉपुलेटेड हाई पॉपुलेटेड जो हमारे सिटीज़ हैं या फिर कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे कह रहे हैं कि Third Dose भी होनी चाहिए, ठीक है, ताकि आपकी जो इम्यूनिटी है वो और ज़्यादा हो जाए और हॉस्पिटलाइजेशन कम हो। देखिए कोविड तो रहने वाला है, ये तो फॉर श्योर है एंड I hope कि चला जाए, लेकिन अब वही है कि आपको इसके साथ जीना पड़ेगा और अपनी एफिशिएंसी जो है इम्यून इम्यून सिस्टम की वो बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। तो Third Dose क्या हेल्प करेगी? देखिए Third Dose ऑब्वियसली अगर आपकी जो इम्यूनिटी है उसमें आपके टी सेल्स जो हैं या आपके जितने भी डब्ल्यू बी सीज़ या फिर आर बी सीज़ या फिर प्लेटलेट्स या जितना भी आपका इंटरनल मैकेनिज़्म है उसको अगर ये एड करता है आपकी जो तीसरी डोज है, और हाई पॉपुलेटेड कंट्रीज जैसे इंडिया ही है, आप देखिए आपके दिल्ली में इतने ज़्यादा लोग हैं, ठीक है, तो देखिए क्योंकि एक ऐसी बीमारी है जो एक से दूसरे पे फैलती है, ठीक है जी, कंटेजियस बहुत है, तो Third Dose लेने में कोई हर्ज नहीं है, ठीक है, क्योंकि ultimately it is about immunity, और इम्यूनिटी बढ़ेगी तो स्प्रेड भी कम होगा। और मास्क तो ऑब्वियसली, बाकी जो प्रिकॉशंस हैं, प्रिकॉशंस तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट हैं ही, ठीक है दोस्तों। तो ये था कि वैक्सीन एफिशिएंसी कम हो रही है लेकिन इतनी अलार्मिंग सिचुएशन भी नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ आज का ये डेली न्यूज़ का एक टॉपिक था। मेरा नाम है अभय, आपके साथ फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।